दोस्तों, सच में suryakumaryadav जैसा महान कप्तान और खिलाड़ी कोई नहीं। जी हां, पहले अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को लंका के खिलाफ जिताया मैच, फिर gautamgambhir के चरणों में झुककर उनका आशीर्वाद लेते हुए जो किया, यह नजारा देखकर तो पूरे क्रिकेट जगत उन्हें सलाम करने लगा। तो आखिर क्यों अचानक gautamgambhir के छुए suryakumaryadav ने पैर? यह नजारा देखकर कैसा था खुद gautamgambhir का रिएक्शन? कैसे गुरु और शिष्य की परंपरा का पालन करते हुए suryakumaryadav झुक गए गंभीर के चरणों में। इन दोनों के बीच हुए उस खूबसूरत लम्हे की पूरा वीडियो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है gautamgambhir और suryakumaryadav में कौन है सबसे महान खिलाड़ी? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच पहला टी ट्वेंटी मुकाबला पल्लेकेले क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया और इस मुकाबले में भारतीय टीम पहली बार gautamgambhir की कोचिंग और suryakumaryadav की कप्तानी में मैदान पर उतरी। किसी ने सोचा भी नहीं था कि इस मुकाबले में टीम इंडिया क्या कारनामे करने वाली है, जहां एक सांस रोक देने वाले मुकाबले में आखिरकार हारते हारते टीम इंडिया जीत गई। भारतीय बल्लेबाजों ने पहले 213 रन ठोक डाले। Surya से लेकर rishabhpant ने अपने बल्ले से तबाही मचाई, तो फिर भारतीय गेंदबाजों ने लंका के अरमानों पर पानी फेरते हुए उन्हें ऐसा धोया कि 170 पर ही 20 ओवर पूरे होने से पहले श्रीलंका ऑल आउट हो गई और भारतीय टीम इस मुकाबले को बड़ी आसानी से 43 रनों से अपने नाम कर गई। लेकिन मैच जीतकर अपने कप्तानी में पहली बार Surya कुछ ऐसा कर जाएंगे यहां किसी ने सोचा नहीं था, जहां वो पहले मैन ऑफ द मैच तो बने, लेकिन उसके बाद gautamgambhir के सम्मान में Surya ने जो किया देखकर तो पूरी दुनिया इस खिलाड़ी को सलाम करने लग गई। जी हां, आपको बता दें, भारतीय टीम के जीतने से ज्यादा चर्चा अब इसी लम्हे की हो रही है। दरअसल जब suryakumaryadav को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया, उसके बाद gautamgambhir उन्हें बधाई देने के लिए गए। उस दरमियान suryakumaryadav उन्हें देखकर बेहद खुश हो जाते हैं और अचानक से Surya गंभीर के हाथ मिलाने की जगह बिना कुछ सोचे समझे गंभीर के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेने लगते हैं। ये नजारा देखकर तो gautamgambhir की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। स्टेडियम में बैठे दर्शक भी हैरान हो जाते हैं, लेकिन तभी तुरंत gautamgambhir suryakumaryadav का कंधा पकड़कर उन्हें उठाते हैं और दिल से गले लगाकर पीठ थपथपाते हुए उन्हें बधाई देते हैं। फिर ये दोनों काफी वक्त तक मैदान में एक दूसरे से बातचीत करते हैं। gautamgambhir उन्हें कुछ नई नई टिप्स भी देते हुए नजर आते हैं, लेकिन तब तक इन दोनों के बीच हुए इस खूबसूरत लम्हे का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और हर किसी को खूब पसंद आया। suryakumaryadav ने गुरु और शिष्य की परंपरा का पालन करते हुए गंभीर के पैर छूकर हर किसी का दिल जीत लिया। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है suryakumaryadav और rohitsharma में कौन है सबसे बेहतर कप्तान? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही नई नई वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।